हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, भले चंगे होंगे, पूजा में ढेर सारी मस्ती करी होंगी, घूमे फिरे होंगे, ढेर सारे खाना खाए होंगे, अच्छे अच्छे खाना खाए होंगे, कपड़े वेयर करते हैं लोग, बहुत ही मस्ती होती है पूजा में नौ दिन तक, दस दिन तक। और मेरा नौ दिन तक फास्ट चल रहा था, इसलिए मैंने घर से बाहर कहीं नहीं गया, कहीं आसपास कहीं कुछ भी नहीं किया, सिर्फ घर में रही और पूजा पाठ करी मैंने। और इसके साथ आज है दसवां दिन, तो दसवें दिन सुबह सुबह मैंने अपनी व्रत खोल करके, ये शाम का टाइम है तो थोड़ा सा कपड़ा वपड़ा चेंज करके हम सोच रहे थे बाहर जाके देखें क्या चल रहा है बाहर में और आप लोगों के साथ भी शेयर करें, तो इसके लिए चल रहे हैं बाहर। और यहाँ पे चलते चलते हम पहुँच गए हैं अपने पास के एक मंदिर में। तो यहाँ पे पहुँचने के बाद देखिए कितनी अच्छी सी डेकोरेशन कर रखी है इन सब ने। तो यहाँ पे पहुँचते ही मुझे दिखा दुर्गा माँ की बहुत ही अच्छी सी तस्वीर। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने एक बार आई थी सप्तमी के दिन। और यहाँ पे चल रहा है सिंदूर खेला। सिंदूर खेला कहाँ पे होता है, कौन सी जगह पे होता है, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मैं नहीं बताने वाली, उसे मेरे को पता चलेगा आप लोगों को है पता है या नहीं, मैं भी बताऊंगी बाद में। तो यहाँ पे बहुत लंबी सी लाइन लगी हुई थी और दो तीन घंटे तो चलेंगे ये। और यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से अंदर में डेकोरेशन किया हुआ है। और मैंने पाँच मिनट रुक के माता रानी का आशीर्वाद लिया, प्रणाम किया। फिर पास में एक और पंडाल लगा हुआ था, तो वहाँ हम लोग निकल गए वहाँ के लिए। और यहाँ पे देखिए रास्ते पे कुछ ज़्यादा नहीं लगा हुआ, आज बहुत शांत है क्योंकि आज दसवीं का दिन है। और यहाँ पे है दूसरा पंडाल, देखिए बाहर से कितना अच्छा डेकोरेशन कर रखा है इन्होंने। और अब हम अंदर चलते हैं और माता रानी का दर्शन करते हैं। तो यहाँ पे भी हम अंदर चलेंगे और आप लोग भी अपनी माता रानी का दर्शन कर लीजिए और देखिए ढेर सारा आशीर्वाद लीजिए। माता रानी हर आदमी को खुश रखें, आशीर्वाद दें सबको, अपने ऊपर अपनी दया कृपा बनाए रखें। और यहाँ पे माता रानी का आशीर्वाद लेते हुए और चारों साइड देखिए बहुत ही अच्छे से यहाँ पे सब बहुत ही अच्छा सा डेकोरेशन किया जाता है और सब जगह पे अलग-अलग डेकोरेशन किया जाता है। बहुत ही अच्छा लगता है घूमने में, बहुत आदमी मस्ती करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए अंदर का कितना अच्छा सा व्यू है। और यहाँ पे देखिए हमारे भोलेनाथ की तस्वीर है, ये रास्ते का सीन था। और मैं यहाँ पे पहुँच गई हूँ छोले खाने के लिए, क्योंकि <laughs> दस दिन तक मैंने कुछ नहीं खाया पिया था। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले बोला थोड़ा सा छोला खाने के बाद यहाँ पे रहा मेरा गोलगप्पा, जो हम सबका फेवरेट है, गोलगप्पा खाएंगे। और इसके साथ यहाँ पे हम पहुँच गए हैं, ये चाउमीन है, चाउमीन पैक करवाएंगे, खाएंगे नहीं क्योंकि ऑलरेडी मेरी पेट जो है सो फुल हो चुकी है। तो रात के लिए मैं चाउमीन पैक करवा के लेके जा रही हूँ। आज का डिनर यही होने वाला है। तो ये वेज चाउमीन है क्योंकि आज है ट्यूसडे, ट्यूसडे को हम लोग नॉन वेज नहीं खाते हैं। तो यहाँ पे चाउमीन को पैक करवाया। उसके बाद हम लोग पास में चले गए, वहाँ पे केक शॉप था तो वहाँ पे पेटीज़ खाए। और बस पेटीज़ खाने के बाद हम लोग आ गए अपने घर को। तो कैसा लगा ब्लॉग कमेंट से ज़रूर बताइएगा।